इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। योनि स्राव पूरी तरह से सामान्य है यदि यह अन्य लक्षणों जैसे कि दुर्गंध, रंग में परिवर्तन, मात्रा में अचानक वृद्धि, खुजली, जलन या जलन के साथ नहीं है। ये लक्षण शर्मनाक होने के साथ साथ परेशान करने वाले भी हो सकते हैं। तीन वीसी पेसरीज योनि के संक्रमण के लिए जिम्मेदार जीवों को मारकर इन लक्षणों को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने में मदद करता है जिससे ऐसे आक्रामक लक्षण हो सकते हैं। अधिकतम लाभ पाने के लिए इसे डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार लें। इसके अलावा किसी भी योनि संक्रमण से बचने के लिए हमेशा अच्छी व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखें। हर बार शौचालय का उपयोग करने के बाद हमेशा आगे से पीछे की ओर पोंछें, सूती जांघिया पहनें, रोजाना स्नान करें और योनि क्षेत्र में किसी भी स्प्रे या दुर्गंध वाले उत्पादों के उपयोग से बचें। यदि आपको कोई संदेह है तो अपने चिकित्सक से परामर्श करें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। अपने योनि क्षेत्र को धोकर सुखा लें। अपनी पीठ के बल लेटें और लेबल में बताए अनुसार एप्लीकेटर के उपयोग के साथ या उसके बिना योनि में जितना हो सके धीरे से पेसरी डालें। तीन वीसी पेसरी दो दवाओं का एक मिश्रण है, क्लिंडामाइसिन और क्लोट्रिमाजोल। क्लिंडामाइसिन एक एंटीबायोटिक है जो महत्वपूर्ण कार्यों को करने के लिए बैक्टीरिया द्वारा आवश्यक आवश्यक प्रोटीन के संश्लेषण को रोककर योनि मार्ग में बैक्टीरिया के विकास को रोकता है। क्लोट्रिमाजोल एक एंटीफंगल है जो फंगस को उनकी सुरक्षा परत बनाने से रोककर उनके विकास को रोकता है। साथ में वे आपके योनि संक्रमण का प्रभावी ढंग से इलाज करते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।